So today I am going to talk about a medicine जिसका नाम है alprazolam. Alprazolam 0.25 mg की टैबलेट्स हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। Alprazolam अपने ही नाम से, इसके अलावा एक आती है Alp, ये बहुत ज़्यादा फेमस ब्रांड है और Xanax Pfizer की प्रोडक्ट है जो बहुत ज़्यादा प्रेस्क्राइब की जाती है। सबसे पहले तो मैं बात करूं डिस्क्रिप्शन की, alprazolam 0.25 mg tablet जो है एंजाइटी डिसऑर्डर्स और पैनिक डिसऑर्डर के लिए इस्तेमाल की जाती है। एंजाइटी का मतलब है फ़िक्रमंदी, जिसमें एक्सट्रीम तरह का टेंशन एक पर्सन को होता है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है। पैनिक डिसऑर्डर में एक्सट्रीम तरह का फियर, एक खौफ रहता है इंसान को, अचानक से ब्लैकआउट हो जाता है, बेहोश हो जाता है। लिहाजा ये ड्रग बहुत यूज़फुल है इस तरह की कंडीशन में। और इसके साथ एक ख़ास बात है कि जब आप इस ड्रग को स्टार्ट करते हैं तो एब्रप्टली इसको नहीं बंद करते, इसके कुछ विदड्रॉल सिम्टम्स आ सकते हैं, जैसे सीजर्स है, एग्रेसिव बिहेवियर या फिर ब्लर्ड विजन, इस तरह के इफ़ेक्ट्स इसके आ सकते हैं। क्लिनिकल यूज़ में देखा जाए तो एंजाइटी यानी फ़िक्रमंदी, जिसमें लोगों को वरिड किस्म की थॉट्स आती हैं, बार बार उनको अजीब अजीब से ख़यालात, अजीब अजीब से एहसासात और फिज़िकल चेंजेस, ब्लड प्रेशर का बहुत बढ़ जाना, अनईजीनेस यानी कि वो आराम, उनका आराम ज़िंदगी में ख़त्म हो जाता है, सो नहीं पाते, स्वेटिंग होती है, हैंड्स और फीट पे उनके स्वेटिंग आती है, तो इसको हम एंजाइटी कहते हैं। इसके लिए alprazolam यूज़फुल है। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर में अचानक से कुछ लोग जो है पैनिक कर जाते हैं, डर जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, कमज़ोरी आ जाती है, हाथ बिल्कुल सुन हो जाते हैं, इसको पैनिक डिसऑर्डर कहते हैं और इसमें भी alprazolam यूज़फुल ड्रग है। इसके अलावा पेशेंट के कंसर्न होते हैं कि आप कितने अरसे तक, how long does it take to take the effect, drug कितने अरसे के अंदर अंदर अपना असर दिखाती है, 15 से 30 मिनट के अंदर अंदर ड्रग अपना असर दिखाती है और कितने अरसे तक ये इफ़ेक्ट रहता है, तो क्लिनिकली एस्टेब्लिश नहीं है ये इन्फॉर्मेशन, लेकिन जब तक आपके जिस्म के अंदर ड्रग रहेगी तब तक उसका इफ़ेक्ट रहेगा। और क्या प्रेगनेंसी में आप इस ड्रग का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसका जवाब है नहीं, आप प्रेगनेंसी के दौरान इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं कर सकते। एडवर्स इफ़ेक्ट क्या है कि स्पीच पैटर्न में चेंजेस आ जाती हैं, अनस्टेडीनेस यानी कि आराम सुकून थोड़ा सा कम हो सकता है, कोऑर्डिनेशन थोड़ी सी कम हो जाती है, आपको नींद आना शुरू होती है, आपको सही से दिखाई नहीं देता, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, यूरिनेशन के दौरान प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, सर चकराना, सीने में दर्द, स्लीपलेसनेस भी हो सकती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो सकते हैं। लेकिन लाजमी नहीं है कि ये सारे के जो Side Effects हैं आपके अंदर हों, चंद एक आपके अंदर हो सकते हैं।
तो ये सारे Side Effects आपके अंदर आ सकते हैं, लिहाजा इसकी घबराने की बात नहीं होती, अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप कंसल्ट कर सकते हैं। सो हमने बात की alprazolam की 0.25 mg की टैबलेट्स हैं और क्लिनिकली बहुत यूज़फुल हैं। साथ साथ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कीजिए।